My dear friend, railway का यह स्पेशल प्रैक्टिस सेट है। इसमें प्रीवियस ईयर पेपर को संकलित किया गया है और आज के एग्जाम पैटर्न में जिस तरह के प्रश्न सामान्य अध्ययन को देखने को मिले हैं उन सभी प्रश्नों को मैंने संकलित किया है। मैं आपको साथ-साथ आंसर बताते चलूँगा और उससे जुड़ी हुई जितनी भी जानकारियाँ हैं वो बताते चलूँगा। तो अगर आप चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल को दबा लें, वीडियो को दोस्तों के बीच में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, मेरे साथ वीडियो के लास्ट तक बने रहिए। आज का पहला प्रश्न है, वेल्थ ऑफ नेशन पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो सही आंसर होगा एडम स्मिथ। यह अर्थशास्त्र के लिए एक मतलब बहुत ही इम्पोर्टेंट पुस्तक है वेल्थ ऑफ नेशन, और इसके जो लेखक हैं वह एडम स्मिथ हैं।
संसदीय बैठक का पहला काल निम्न में से कौन सा है? तो शून्यकाल, प्रश्नकाल, आधे घंटे की चर्चा, अल्प आवधिक चर्चा। तो यहाँ जो सही आंसर होगा वो प्रश्नकाल होगा। संसदीय बैठक जो होता है उसका पहला काल प्रश्नकाल होता है, यानी भर दिन में संसद में कौन-कौन सा काम होता है उसमें सबसे पहला प्रश्नकाल होता है। मैं डिटेल में आपको बताता हूँ। तो प्रश्नकाल कहते किसको है? लोकसभा का जो बैठक होता है उसमें पहला घंटा जो होता है वह सवाल पूछने के लिए ही होता है। लोकसभा की बैठक का पहला घंटा सवाल पूछने के लिए होता है, इसे ही हम प्रश्नकाल कहते हैं। इसके दौरान जो है सरकार से जो भी सरकार काम कर रही है, कोई योजना बना रही है, कोई भी कानून ला रही है, उससे रिलेटेड प्रश्न पूछे जाते हैं। तो सरकार को ही परखा जाता है और इसके आंसर कौन देंगे? विभागीय मंत्री। अगर शिक्षा से संबंधित कोई प्रश्न किया जाता है संसद के द्वारा तो इसके आंसर कौन देंगे? मंत्री देंगे। वो खड़े होकर उसके बारे में उत्तर देंगे। यानी आप समझ गए प्रश्नकाल क्या होता है। जब लोकसभा का बैठक चालू होता है तो एक घंटा के अंदर प्रश्न जो पूछा जाता है सरकार से, किसी भी योजना के बारे में, किसी भी कानून के बारे में, या किसी समस्या को उजागर किया जाता है, जो प्रश्न पूछा जाता है उसे ही हम क्या कहते हैं? प्रश्नकाल कहते हैं। और यह कितने घंटे का होता है यह भी आपसे पूछा गया है। तो ये प्रत्येक दिन पहला घंटा जो होता है वह प्रश्नकाल होता है। हेनरी विवियन डेरोजियो का संबंध किस आंदोलन से है? तो ये बहुत ही फेमस थे, बंगाल से रिलेटेड है, युवा बंगाल आंदोलन। हेनरी विवियन डेरोजियो, इनका संबंध किस आंदोलन से है? युवा बंगाल आंदोलन से।
तो यंग बंगाल आंदोलन, इसके जो प्रवर्तक थे वह एंग्लो इंडियन थे, हेनरी विवियन डेरोजियो थे। और यह आंदोलन किस ईस्वी में हुआ था यह भी आपसे पूछा जाता है। तो 1828 ईस्वी में बंगाल में चलाया गया यह मुख्य आंदोलन था। और इसका उद्देश्य क्या था? तो प्रेस की स्वतंत्रता, जमींदारों द्वारा किए गए अत्याचार से रैयत की रक्षा और सरकारी नौकरियों में ऊंचे वेतनमान के अंतर्गत भारतीयों को नौकरी दिलवाना। ये तीन मुख्य आंदोलन का प्रणेता कौन थे, पहले आप ये याद रखिए। हेनरी विवियन डेरोजियो कब हुआ? 1828 ईस्वी में हुआ। उद्देश्य क्या था? प्रेस की स्वतंत्रता, जमींदारों से जो उत्पीड़न किया जाता था दलितों का, उससे रक्षा, और उसके बाद भारतीयों को हाईएस्ट पेएबल नौकरी जो है उसमें जगह देना। यह तीन जो था यंग बंगाल आंदोलन का मेन उद्देश्य था। इस भी जरूर याद रखिएगा, इधर भी एग्जाम में देखने को मिला है 1828 ईस्वी। गटका मार्शल आर्ट का एक रूप है, इसे कहाँ खेला जाता है? छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, पंजाब। देखिए यह जो मार्शल आर्ट है यह एक तरह का बहुत ही फेमस मार्शल आर्ट है जो पंजाब में खेला जाता है और उसमें हथियारों का उपयोग किया जाता है। तो हथियारों से खेला जाने वाला मेन जो जो तलवारबाजी होती है उसी से रिलेटेड यह पंजाब का एक मार्शल आर्ट है जिसे हम क्या कहते हैं? गटका कहते हैं।
अगला प्रश्न है, निम्न में से किस राज्य की सीमा चीन से लगी हुई नहीं है? यानी चीन से किस राज्य की सीमा नहीं लगी हुई है? उत्तराखंड, पश्चिम बंगाल, जम्मू कश्मीर, सिक्किम। तो यहाँ पे सही आंसर आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, पश्चिम बंगाल जो है उस राज्य की सीमा चीन से नहीं लगी हुई है। आप सारे के सारे राज्य का नाम याद रखिए जिसकी सीमा चीन से लगी हुई है, यानी यहाँ पे उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर, सिक्किम, इन सभी राज्य की सीमा चीन से लगी हुई है।
तो यहाँ पे आपको चीन के साथ जो सीमा बनाने वाले राज्य हैं उनको दिखाया गया है। एक ट्रिक भी मैं दे रहा हूँ, जम्मू का सिपाही अरुण हिमालय पर उतरा, यानी जम्मू से जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश, ये सारे जो राज्य हैं यानी पांच राज्य जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश, ये सभी चीन के साथ सीमा बनाने वाले राज्य हैं। निम्न में से किस धर्म में ईस्टर और गुड फ्राइडे मनाया जाता है? तो यहाँ पे जो सिख, पारसी, इस्लाम और ईसाई, ये सारे धर्म दिए हुए हैं। इनमें से ईसाई धर्म में ईस्टर और गुड फ्राइडे मनाया जाता है। राष्ट्रीय राजमार्ग तीन आगरा से कहाँ तक फैला हुआ है? सही आंसर होगा मुंबई तक फैला हुआ है। राष्ट्रीय राजमार्ग तीन, नेशनल हाईवे थ्री।
आप स्क्रीन पर भी देख पा रहे होंगे, राष्ट्रीय राजमार्ग तीन, नेशनल हाईवे तीन जो है यह कुल ग्यारह सौ इकसठ किलोमीटर लंबा है और आगरा से होते हुए महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई तक फैला हुआ है। तो यह आगरा से कहाँ तक है? मुंबई तक। राष्ट्रीय राजमार्ग तीन, कुल लंबाई कितनी है? ग्यारह सौ इकसठ किलोमीटर। अगला है, रामायण किसने लिखी थी? कुछ हल्के भी प्रश्न पूछे जाते हैं तो रामायण महर्षि वाल्मीकि के द्वारा लिखा गया था। वहीं पे अगर रामचरितमानस के बारे में पूछा जाए तो वह गोस्वामी तुलसीदास के द्वारा लिखा गया था। भारतीय संविधान में जीवन का अधिकार क्या है? यह मूल नियमावली में दिया हुआ है, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत के अंतर्गत आता है, मौलिक कर्तव्य है या फिर मौलिक अधिकार है। तो सही आंसर होगा जीवन का अधिकार। जीवन एवं अभिव्यक्ति का अधिकार जो है यह नागरिकों का मौलिक अधिकार है। थोड़ा समझते हैं यह अनुच्छेद 21 कहता क्या है। अनुच्छेद 21 कहता है कि किसी भी व्यक्ति को विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अतिरिक्त उसके जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार से वंचित नहीं किया जा सकता है। यानी जो कानूनी रूप से उस पर बंदिश अगर किसी पे लगाया गया है तो वह ही बंधन हो सकता है, बाकी उसको उसके जीवन जीने के अधिकार, उसको जैसे बैठने का, उठने का, सोने का, जाने का, घूमने का, इस सब के अधिकार से उसे वंचित नहीं किया जा सकता है। अब मान लीजिए जैसे रेस्ट्रिक्टेड प्लेस है, कहीं कहीं आपको लिखा होगा कि मतलब इसके अंदर जाना क्या है, मना है, तो अब वहाँ पे जाना आपको मना नहीं, मना है, लेकिन बाकी अन्य जगहों पे आपको जाने से कोई रोक नहीं सकता है। इसलिए यहाँ पे इस वर्ड का उपयोग किया गया है कि जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार से वंचित नहीं किया जा सकता है। यह किसमें कहा गया है? अनुच्छेद 21 में। आपसे पूछा भी जाता है जीवन एवं व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार किस अनुच्छेद में वर्णित है? अनुच्छेद 21 में वर्णित है। किस मुगल शासक ने दीन इलाही की शुरुआत की थी? तो दीन इलाही या अकबर के द्वारा शुरू किया गया एक धर्म था। इसका जो मेन मोटो था वह सर्वधर्म समभाव, यानी सभी धर्म को संकलित करके दीन इलाही धर्म को चलाया गया था अकबर के द्वारा। और इसके जो पहले मतलब धर्म के अनुयायी बने थे वह राजा बीरबल थे, यानी उनके ही मंत्री राजा बीरबल जो थे वह अकबर के दीन इलाही धर्म के पहले फॉलोवर यानी अनुयायी बने थे। एक पूछा जाता है कि बीरबल का मूल नाम क्या था, तो वह महेश दास था।
तो पंद्रह सौ इक्यासी ईस्वी में सम्राट अकबर के द्वारा एक समरूप धर्म को बनाया गया था, इस भी याद रखिएगा। दीन इलाही धर्म को कब लागू किया गया? पंद्रह सौ इक्यासी ईस्वी में। और इसमें जो मुख्य रूप से जो दो मूल धर्म थे वह हिंदू और इस्लाम, दोनों ही धर्म के मेन लक्ष्य को इसमें सम्मिलित किया गया था। और इसके अलावा पारसी, जैन, ईसाई धर्म के भी मूल विचारों को सम्मिलित किया गया था। पहला राष्ट्रमंडल खेल कब आयोजित किया गया था? तो पहला जो राष्ट्रमंडल खेल था वह 1930 ईस्वी में आयोजित किया गया था। कनाडा के हैमिल्टन नामक शहर में आयोजित किया गया था यह पहला राष्ट्रमंडल खेल। आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे अपने ज़माने के जो मशहूर धावक थे बॉबी रॉबिन्सन, उनकी ही कोशिश की वजह से 1930 ईस्वी में राष्ट्रमंडल खेल की शुरुआत हुई थी। कहाँ खेला गया था यह मैं बता चुका हूँ, कनाडा के हैमिल्टन शहर में पहली बार खेला गया था। और इसमें कितने देशों ने भाग लिया था? ग्यारह देश। कितने खिलाड़ियों ने भाग लिया था? 400 खिलाड़ियों ने भाग लिया था। कितनी खेल थी? छः खेल का 59 प्रतियोगिता था। तो इसमें से बहुत सारे प्रश्न रिपीट हो जाते हैं। पहले तो आपको ईस्वी पूछा जाएगा, पहला राष्ट्रमंडल खेल कब हुआ? उन्नीस सौ तीस ईस्वी। किस जगह पे हुआ? कनाडा का हैमिल्टन नामक शहर में हुआ। कितने देशों ने पार्टिसिपेट किया था? ग्यारह देशों ने पार्टिसिपेट किया था। उसके बाद आपसे पूछा जाएगा कितने खेलों को सम्मिलित किया गया। तो इसमें कुल मिला के जिस समय पहली बार राष्ट्रमंडल खेल कॉमनवेल्थ गेम हुआ था उस समय सिर्फ छः खेलों को सम्मिलित किया गया था। वॉलीबॉल खेल का क्रीड़ा स्थल क्या कहलाता है? यानी वॉलीबॉल खेल का जो परिसर होता है उसे हम क्या कहते हैं? तो वह कोर्ट कहलाता है। वॉलीबॉल खेल का क्रीड़ा स्थल कोर्ट कहलाता है। मैं कुछ अन्य गेम जो भी हैं उनके क्रीड़ा स्थल के बारे में यानी उनके परिसर के बारे में बताता हूँ और आप उसे याद कर लीजिए क्योंकि यहाँ से प्रश्न देखने को मिले हैं।
आप यहाँ स्क्रीन पर देख रहे होंगे डायमंड, यह बेसबॉल खेल के के परिसर को कहते हैं। घुड़सवारी के परिसर को एरेना कहा जाता है। रेंज या तीरंदाजी और निशानेबाजी के खेल परिसर को रेंज कहा जाता है। तो एक बार फिर से देख लीजिए, डायमंड या बेसबॉल के खेल परिसर को कहा जाता है, एरेना या घुड़सवारी के क्षेत्र को कहा जाता है और तीरंदाजी या निशानेबाजी इसे रेंज कहते हैं। अन्य की बात करें तो बोर्ड या टेबल टेनिस जहाँ पे खेला जाता है उसे बोर्ड कहते हैं। फिर हॉकी, फुटबॉल और पोलो, ये तीनों खेल जहाँ पे खेले जाते हैं फील्ड में खेले जाते हैं। एथलेटिक्स या ट्रैक पर होता है, एथलेटिक्स ट्रैक जिस पे दौड़ते हैं धावक जो होते हैं। जूडो मैट पे खेला जाता है और रिंग या स्केटिंग और मुक्केबाजी के परिसर को रिंग कहा जाता है। तो आप दोनों का ही स्क्रीनशॉट ले लीजिए और याद कर लीजिए क्योंकि जिस तरह से अभी पूछा गया था आपसे उसी तरह के प्रश्न एग्जाम में देखने को मिलते हैं।
डीएनए में विशेष स्थान पर कट किसके द्वारा निर्मित किया जाता है? तो डीएनए आप जानते हैं जो हमारे अनुवांशिकता का जो संचरित होता है एक से दूसरे में, तो वह डीएनए के माध्यम से होता है, गुणसूत्र के माध्यम से होता है। तो गुणसूत्र का विभाजन होता है वह डीएनए के ही टूटने के फलस्वरूप होता है। तो डीएनए पूछा भी गया आपसे किस स्थान पर विशेष कट जो होता है जिसके द्वारा डीएनए बनते हैं वह किस स्थान से होता है? तो इंडोन्यूक्लियस, उस स्थान को क्या बोलते हैं? इंडोन्यूक्लियस, जहाँ से जो गुणसूत्र होता है वह दो भागों में बट जाता है। निम्न में से कौन सा बंदरगाह जुआरी मुहाने तक स्थित है? तो जुआरी मुहाने का मतलब होता है वैसा जहाँ पे आ, मतलब जहाँ पे डेल्टा का निर्माण ना हो, उस तरह का जुआरी मुहाना कहलाता है। तो वह मर्मा गोवा जो गोवा का एक प्रमुख बंदरगाह है वह जुआरी मुहाने पर स्थित बंदरगाह है। इनमें से कौन सी सरकारी योजना दुर्घटना बीमा के लिए है? तो यह प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना। जब प्रधानमंत्री ने जनधन योजना बैंक अकाउंट की शुरुआत की थी, उसी समय उन्होंने प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना की भी शुरुआत की थी। आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, और यह जो था बारह रुपये में दो लाख रुपये तक का कवर दे रहा था। इसमें दुर्घटना पॉलिसी, कोई किसी भी तरह के एक्सीडेंट की वजह से अगर मौत हो जाता है जिसने ये पॉलिसी को लिया है, या फिर अपंग हो गया, तो उसे कितना रुपया देगा सरकार? दो लाख रुपये सरकार देगी। और आपका प्रीमियम कितना है? साल भर में आपको बारह रुपये जमा करना पड़ेगा। ये थे प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना। मार्च और जून में उगाई जाने वाली फसलें क्या कहलाती है? तो ये ग्रीष्मकालीन फसलें कहलाती है, इसे हम रबी फसल के नाम से जानते हैं। संविधान में संसद के संपादन कार्य के लिए किन भाषाओं का उल्लेख किया गया है? तो संसद को, संसद की जो कार्यवाही होती है वह दो ही भाषाओं में संपादित होती है, हिंदी या फिर अंग्रेजी, इन दो भाषाओं में संपादित होती है। चाहे वो प्रश्नकाल हो या फिर कोई भी सदन का कोई भी कार्यवाही होता है तो वह हिंदी या इंग्लिश में ही संपादित होती है। बोस्फोरस जल संधि निम्न में से किसे जोड़ता है? सही आंसर होगा काला सागर और मारमरा सागर। इस तरह के सारे प्रश्न एग्जाम में पूछे गए हैं, ये आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट होने वाला है। राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगान का सम्मान करना क्या है? तो यह हमारा मौलिक कर्तव्य है। मौलिक कर्तव्य का वर्णन भाग चार में किया गया है।
भाग चार के क में इसका मौलिक कर्तव्यों का वर्णन किया गया है। भाग चार में नीति निर्देशक तत्वों का वर्णन है। भाग तीन में मौलिक अधिकार का वर्णन है। मेक इन इंडिया नीति किस वर्ष लागू की गई? तो मेक इन इंडिया नीति जो है यह 2014 ईस्वी में लागू किया गया था। दो वर्ड आपको आपने सुना होगा, एक मेक इन इंडिया, एक मेड इन इंडिया। तो मेड इन इंडिया जो भी है, बाहरी कंपनी भी अगर इंडिया में कोई प्रोडक्ट बनाती है तो उसे हम मेड इन इंडिया कहते हैं। लेकिन अगर मेक इन इंडिया है तो इंडिया, इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा इंडिया में ही फैक्ट्री स्थापित करके जब बनाया जाता है तो वह मेक इन इंडिया कहलाता है। तो यह 2014 में चालू किया गया था। अब थोड़ा डेट के साथ इसे याद रखिए। मेक इन इंडिया भारत सरकार के द्वारा 25 सितंबर 2014 को देशी और विदेशी कंपनियों के द्वारा भारत में ही वस्तुओं के निर्माण पर बल देने के लिए बनाया गया है। यानी भारत में जब वस्तुओं का निर्माण होगा मेक इन इंडिया कहलाता है। और यह कब हो चालू किया गया था? 25 सितंबर 2014। आपको आज भी एग्जाम में डेट पूछ लिए जाते हैं। मेक इन इंडिया कार्यक्रम कब चालू किया गया? 25 सितंबर 2014। यह प्रश्न बैंकिंग से रिलेटेड है। वह ब्याज दर जो आरबीआई लंबी अवधि के ऋणों पर वसूल करता है क्या कहलाता है? यानी आरबीआई लंबी अवधि का ऋण अगर बैंक को देता है तो उस पे लगाए गए दर को हम क्या कहते हैं? तो सही आंसर होगा बैंक दर। एक बार फुल डिटेल में बैंक दर का डेफिनेशन देखते हैं। तो बैंक को जब भी ऋण का ज़रूरत पड़ता है तो वह आरबीआई से ऋण ऋण लेता है और वो दो दर पे लेता है, या तो बैंक दर पे लेगा या फिर रेपो दर पे लेगा। मैं फिर से आप सुनिएगा, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से जब बैंक अपनी ज़रूरत के लिए ऋण लेता है तो उसके लिए वह दो दर का उपयोग किया जाता है, एक बैंक दर या फिर रेपो दर। बैंक दर वह दर है जिस पर बैंक आरबीआई से दीर्घकालिक ऋण लेता है। अगर लंबे समय के लिए ऋण लेना है तो वह बैंक दर पे ऋण लेता है आरबीआई से, और अगर छोटे समय के लिए, कम और अल्प अवधि के लिए ऋण लेना है तो उसके लिए जब बैंक आरबीआई से ऋण लेता है उसे हम रेपो दर कहते हैं। और रिवर्स रेपो इसी का उल्टा हो जाता है। जब आरबीआई ऋण लेती है बैंकों से तो उसे हम रिवर्स रेपो रेट कहते हैं। अगला प्रश्न है, देशज खेल कलरीपायट्टू मुख्यतः किस राज्य से संबंधित है? तो यह जो कलरीपायट्टू खेल है यह एक तरह का मार्शल आर्ट या फिर कराटा वगैरह जो होता है उसी का एक तरह का आर्ट है। और यह सबसे ज़्यादा फेमस, अभी तो चाइना का बहुत ही फेमस है, लेकिन पहले जो था यह किस राज्य का था? केरल का यह मुख्य जो देशज खेल है वह था कलरीपायट्टू। आप नाम याद रखिएगा, कौसई केरल और कौसई कलरीपायट्टू, यह केरल का एक मुख्य खेल है।
किस रिट को गिरफ्तारी की मनमानी के विरुद्ध व्यक्तिगत स्वतंत्रता के प्रति संरक्षण कहा जाता है? जो रिट जारी किया जाता है, पांच तरह के रिट जारी किए जाते हैं। अनुच्छेद 32 के तहत रिट जारी करना, करने का अधिकार दिया गया है और इसमें जो है संवैधानिक उपचारों का अधिकार। आपसे यह भी पूछा जाता है कि पंडित जवाहरलाल नेहरू ने किसे संविधान की आत्मा कहा था, तो यही इसी अनुच्छेद 32 या फिर जो रिट जा, जारी करने का अधिकार होता है, या फिर आप बोल सकते हैं संवैधानिक उपचारों का अधिकार, इसे ही रिट जारी करने का अधिकार, इसे ही भारतीय संविधान की आत्मा कहा गया था। तो किस रिट को गिरफ्तारी की मनमानी के विरुद्ध व्यक्तिगत स्वतंत्रता के प्रति संरक्षण कहा जाता है? पांच तरह के रिट होते हैं, आपको बताना है किस रिट के तहत अगर किसी की ज़बरदस्ती गिरफ्तारी की जाती है, बिना किसी कारणवश उसकी गिरफ्तारी किया जाता है, तो उसका संरक्षण किया जाएगा। सही आंसर है हैबियस कॉर्पस। थोड़ा डिटेल में आप जान लें ये क्या होता है। बंदी प्रत्यक्षीकरण। बंदी प्रत्यक्षीकरण यह उस व्यक्ति की प्रार्थना पर जारी किया जाता है जो यह समझता है कि उसे अवैध रूप से बंदी बनाया गया है। इसके द्वारा न्यायालय बंदीकरण करने वाले अधिकारी को आदेश देता है कि वह बंदी बनाए गए व्यक्ति को निश्चित समय और निश्चित स्थान के भीतर उपस्थित करे, जिससे न्यायालय बंदी बनाए जाने के कारणों पर विचार कर सके। यानी किसी को अगर पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है तो कुछ निश्चित समय और निश्चित स्थान पर, निश्चित स्थान यानी अदालत में लेके उसे जाना पड़ता है। कितने घंटे के अंदर? नॉर्मली 48 आवर्स का टाइम है। 48 घंटे के भीतर अगर किसी को पुलिस ने गिरफ्तार किया है तो उसे अदालत के सामने पेश करना पड़ता है, जिससे अदालत यह जान सके कि उस व्यक्ति पर लगाया गया दोष सही है या गलत है। इसे ही हम बंदी प्रत्यक्षीकरण कहते हैं। मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा भारत के, भारत में किस आयु वर्ग के बच्चों के लिए सुनिश्चित की गई है? तो ये छः से चौदह वर्ष तक के आयु के बच्चों के लिए मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान भारतीय संविधान में किया गया है। आप जैसा कि देख रहे होंगे, दिसंबर 2002 ईस्वी में अनुच्छेद 21 ए का भा, भाग तीन में जो अनुच्छेद 21 है उसके ए में छियासीवां संविधान संशोधन के तहत 6 से 14 साल तक के सभी बच्चों को मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा के अधिकार को मौलिक अधिकार माना गया है। देखिए, भाग तीन में तो मौलिक अधिकार का उल्लेख है, आप सभी जानते हैं। अनुच्छेद अनुच्छेद 21 में व्यक्तिगत स्वतंत्रता और अधिकार की बात जो किया गया है उसमें एक संशोधन किया गया, छियासीवां संविधान संशोधन। और कभी-कभी यह भी पूछा जाता है छियासीवां संविधान संशोधन कब हुआ, तो 2002 में हुआ। कभी आपको पूछा जाएगा 6 से 14 साल तक के बच्चों को जो निःशुल्क शिक्षा का प्रावधान किया गया वह किस संविधान संशोधन के तहत किया गया, तो छियासीवां संविधान संशोधन के तहत किया गया। और किस अनुच्छेद में इसका वर्णन है, तो अनुच्छेद 21 के ए में इसका वर्णन है। ये सभी प्रश्न कहीं ना कहीं उलट पुलट के आपको एग्जाम में देखने को मिलते हैं। निम्न में से कौन निशानेबाजी के खेल से संबंधित नहीं है? तो सुशील कुमार यह निशानेबाजी से नहीं है, यह मुक्केबाजी या रेसलिंग से संबंधित है सुशील कुमार। और राज्यवर्धन सिंह राठौड़ की बात हो या जीतू राय की बात हो या अभिनव बिंद्रा की बात हो, ये वही राज्यवर्धन सिंह राठौड़ हैं जो पहले खेल मंत्री थे। और जीतू राय की बात हो या फिर अभिनव बिंद्रा की बात हो, ये तीनों ही निशानेबाज हैं, जबकि सुशील कुमार रेसलर हैं, एक मुक्केबाज हैं। कुश्ती मतलब कुश्ती लड़ते हैं या सुशील कुमार, सॉरी कुश्ती लड़ते हैं सुशील कुमार। अशोक ने धम्म के प्रचार के लिए किस नए पद का निर्माण किया था? तो अशोक सम्राट जो थे उन्होंने धर्म का प्रचार यानी बौद्ध धर्म का बहुत ही ज़्यादा प्रचार किया था। उनका ही है बुद्धम शरणम गच्छामि संघम शरणम गच्छामि, ये जो आप सुनते होंगे ये उनका ही है। जब उन्होंने कलिंग युद्ध देखा था तो उसमें हुए मारकाट से प्रभावित हो गए थे और उन्होंने बुद्ध बौद्ध धर्म को अपना लिया था, हिंसा को सदा के लिए त्याग दिया था। फिर उन्होंने बौद्ध धर्म का प्रचार किया था, इसके लिए उन्होंने धम्म महापात्र एक पद का स्थापना किया था। आप स्क्रीन पर भी देख रहे होंगे धम्म महापात्र या धर्म महापात्र। ये जो थे सम्राट अशोक के वे उच्च अधिकारी थे जो अशोक द्वारा प्रचारित धर्म संबंधी मामलों और कार्यों की देखभाल करते थे। अगर हम बात करें इसके लिए अशोक ने अपनी पुत्री संघमित्रा और पुत्र महेंद्र दोनों को ही श्रीलंका भेजा था, श्रीलंका में बौद्ध धर्म का प्रचार करने के लिए। अभी प्रश्न पूछा पूछा जाता है कि अशोक ने किसे श्रीलंका में बौद्ध धर्म के प्रचार करने के लिए भेजा था, तो पुत्री मह पुत्री संघमित्रा और पुत्र महेंद्र को भेजा था। स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी किस शहर में स्थित है? तो आप सभी को मालूम है यह न्यूयॉर्क शहर में स्थित स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी है। अगर आपसे यही पूछा जाता स्टैच्यू ऑफ यूनिटी किस शहर में स्थित है, गुजरात के केवड़िया नामक जगह पर स्टैच्यू ऑफ यूनिटी स्थित है। आपको मालूम ही होगा, यह सरदार पटेल का प्रतिमा जो मोदी सरकार ने बनवाया था वह है स्टैच्यू ऑफ यूनिटी। और अगर स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी की बात हो तो यह न्यूयॉर्क शहर में स्थित है।
आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, यह स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी जो है 4 जुलाई सत्रह सौ छिहत्तर ईस्वी को अमेरिका की स्वतंत्रता की स्मृति में 4 जुलाई 1976 को अमेरिका का स्वतंत्रता दिवस मनाया, 4 जुलाई को मनाया भी जाता है। यहाँ से एक और प्रश्न बन रहा है कि अमेरिका का स्वतंत्रता दिवस कब मनाया जाता है? 4 जुलाई। कब मिली स्वतंत्रता? 4 जुलाई सत्रह सौ छिहत्तर ईस्वी को। उसके ही स्मृति में अमेरिकियों के लिए फ्रांसीसी ने एक उपहार के स्वरूप इस स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी को भेजा था और इसका निर्माण फ्रांस और अमेरिका दोनों के संयुक्त प्रयासों के द्वारा किया गया था। मतलब आप टोटली जानिए, स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी जो कि न्यूयॉर्क शहर में स्थित है, इसका संबंध उसकी स्वतंत्रता से, अमेरिका की स्वतंत्रता से है, या फ्रांस के तरफ से दिया जाने वाला एक उपहार था और इसका निर्माण फ्रांस और अमेरिका दोनों के संयुक्त प्रयासों के द्वारा किया गया था। और उसे स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी क्यों कहा जाता है? क्योंकि अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर के मैनहट्टन में, यह जगह का नाम है मैनहट्टन, वहाँ पे लिबर्टी द्वीप है, उसी पर स्थित है, इसीलिए इसे हम स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी के नाम से जानते हैं। यूरिक अम्ल के ठोस कणों के जमाव के कारण हुई जोड़ों में सूजन को क्या कहा जाता है? तो इसे हम वात गांठ या गाउट कहते हैं। नॉर्मली आप समझिए, यूरिक अम्ल का जो ठोस कण के कारण जो जमाव होता है, जोड़ों में सूजन होता है, जिसे आप गठिया बीमारी कहते हैं, इंग्लिश में उसे गाउट कहा जाता है या फिर वात रक्त कहा जाता है। Special Olympic world winter game हर डैश में आयोजित किया जाता है। तो special Olympic world winter game जो है वह हर चार साल में आयोजित किया जाता है। जो अगला हमारा special Olympic winter world winter game है वह रशिया में आयोजित किया जाएगा। कार्बोहाइड्रेट जो जल अपघटन में मोनोसेक्राइड्स की दो से दस इकाई तक उत्पन्न करती है, क्या कहलाती है? कार्बोहाइड्रेट के बहुत सारे प्रकार होते हैं, उसमें से आपको पूछा गया है जो मोनोसेक्राइड के दो से दस इकाई तक उत्पन्न करती है वैसे कार्बोहाइड्रेट को क्या कहा जाता है? तो उसे हम ओलिगोसेक्राइड्स कहते हैं। ये एग्जाम का पूछा गया प्रश्न है, आप इसे याद कर लें, ओलिगोसेक्राइड्स। राम सेतु परियोजना के माध्यम से किसे जोड़ा जा रहा है? राम सेतु जो भगवान, जो अपनी प्रारंभिक मान्यताओं के अनुसार जब भगवान राम श्रीलंका जा रहे थे उस समय जिस सेतु का उपयोग किया था या बंदरों ने जिस सेतु को बनाया था उसे ही राम सेतु कहा गया है। और वह तो अब नीचे धंस गया है, लेकिन उसी जगह पे फिर से एक नए तरीके से उसका पुनरुद्धार किया जा रहा है, जिससे कौन-कौन सी खाड़ी मिलेगी? मन्नार की खाड़ी और पाक खाड़ी, इन दोनों को मिलाने का काम करेगा राम सेतु।
भारतीय संविधान सभा ने राष्ट्रगान को कब मान्यता दी? हमारा जो राष्ट्रगान है जनगण मन अधिनायक जय है, उसे कब मान्यता मिली थी? 1950 ईस्वी में संविधान सभा के द्वारा मान्यता मिली थी। इससे बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं, थोड़ा डिटेल में समझते हैं। जनगण मन अधिनायक जय है जो हमारा राष्ट्रगान है, उसे पहली बार 27 सितंबर 1911 ईस्वी को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया था। यह भी आपसे पूछा जाता है कि पहली बार किस अधिवेशन में राष्ट्रगान को गाया गया? 27 सितंबर 1911 ईस्वी को गाया गया था। और इसे अपनाया कब गया संविधान सभा के द्वारा? तो संविधान सभा के द्वारा इसे 1950 ईस्वी में अपनाया गया था। बंगाली और हिंदी भाषा में गाया गया था। और इसे लिखा किन्होंने था? तो रविंद्रनाथ टैगोर ने सबसे पहली बार बंगाली भाषा में लिखा था। इसके बाद आबिद अली ने इसका हिंदी और उर्दू में रूपांतरण किया था। यह भी आपसे पूछा जाता है हमारा जो राष्ट्रगान है उसे लिखा किसने था? तो रविंद्रनाथ टैगोर ने लिखा था। इसे गाया कब गया? तो 1911 ईस्वी में कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया। 1950 ईस्वी में इसे संविधान सभा के द्वारा अपनाया गया। और इसका हिंदी में रूपांतरण किसने किया था? आबिद अली ने किया था। तो भारतीय संविधान में राष्ट्रगान को कब मान्यता दी? 1950 ईस्वी। देश के न्यायिक मामलों में भारत सरकार को परामर्श देने का कर्तव्य किसका होता है? तो देश का जो न्यायिक मामला होता है उसमें भारत सरकार को परामर्श देने का अधिकार महान्यायवादी का होता है। निम्न में से किस पंचवर्षीय योजना को गरीबी हटाओ के नारे के साथ लागू किया गया? यह छठी पंचवर्षीय योजना है जिसे गरीबी हटाओ के नारे के साथ लागू किया गया था। इसका जो टाइमिंग है वह 1980 से 1985 तक माना जाता है। 1980 से 1985 ईस्वी छठी पंचवर्षीय योजना गरीबी हटाओ के नारे के साथ लागू किया गया। हीरो के लिए भारत का कौन सा जिला प्रसिद्ध है? पन्ना जिला मध्य प्रदेश में है। यह हीरो के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत से क्या तात्पर्य है? राज्य द्वारा पालन किए जाने वाले सिद्धांत, उसे ही हम राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत कहते हैं। मतलब एक बात सीधे लाइन में हम कहें तो किसी भी राज्य की अवधारणा नहीं की जा सकती है अगर राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत उसमें सम्मिलित ना हो। यानी राज्य होने के लिए जो भी आवश्यक मूलभूत शब्द है, जो भी आवश्यक मूलभूत सिद्धांत है, उसे ही राज्य का नीति निर्देशक सिद्धांत कहते हैं। इसे अनुच्छेद संविधान के भाग चार में वर्णित किया गया है।
विजयनगर साम्राज्य के संस्थापक कौन थे? तो विजयनगर साम्राज्य जो आधुनिक हम्पी में आपको इसके अवशेष देखने को मिलते हैं, वह हरिहर तथा बुक्का नामक दो भाई थे जिन्होंने विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की थी। इडुक्की इलेक्ट्रो हाइड्रो इलेक्ट्रिक परियोजना किस राज्य में स्थित है? इदुक्की जो है या इलेक्ट्रिक हाइड्रो इलेक्ट्रिक परियोजना बिजली उत्पादन के लिए है, तो यह किसके लिए प्रसिद्ध, किस राज्य में स्थित है? तो यह केरल राज्य में स्थित है। किस नदी को चीन का शोक कहा जाता है? तो वह नदी है ह्वांगहो नदी को चीन का शोक कहा जाता है। बंगाल का शोक किस नदी को कहा जाता है? दामोदर नदी का, दामोदर नदी को। बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? कोसी नदी को। उसी तरह चीन का शोक किस नदी को कहा जाता है? ह्वांगहो नदी को कहा जाता है। और किसे मिस्र का आ, मतलब नील नदी का देन किस राज किस देश को कहा जाता है? तो मिस्र को नील नदी का देन कहा जाता है। ये छोटे छोटे प्रश्न हैं जो अक्सर एग्जाम में देखने को मिलते हैं। निम्न में से किस ग्रह को साँझ का तारा या सांध्य तारा के नाम से जाना जाता है? शुक्र ग्रह को साँझ का तारा या भोर का तारा कहा जाता है। यह पृथ्वी की जुड़वा बहन भी कहलाती है। ओल्ड फेथफुल गीजर निम्नलिखित देशों में से किस देश में पाया जाता है? तो ओल्ड फेथफुल गीजर यह यूएसए में पाया जाता है। परमाणविक और आणविक पैमाने पर द्रव्यमान को मापने की इकाई क्या होती है? एकीकृत परमाणु द्रव्यमान इकाई। परमाणु द्रव्यमान इकाई, एटॉमिक मास यूनिट, इसे हम शॉर्ट फॉर्म में एएमयू कहते हैं। आपने जब भी द्रव्यमान देखा होगा, किसी भी तत्व का द्रव्यमान देखा होगा, उसके आगे आपको लिखा होगा, जैसे सोडियम की ही बात करें तो तेईस पॉइंट समथिंग आपको लिखा होगा। हाँ,
सोडियम का परमाणु द्रव्यमान तेईस होता है, तो तेईस यूनिट या एएमयू एटॉमिक मास यूनिट। छोटे और भुगतान बैंकों की स्थापना के लिए न्यूनतम कितने रुपये की पूंजी की आवश्यकता होती है? छोटे और भुगतान बैंक यानी पेमेंट बैंक आपने सुना होगा, स्मॉल बैंक या फिर पेमेंट बैंक के लिए कितने न्यूनतम रुपये की पूंजी की आवश्यकता होती है? अगर किसी व्यक्ति के पास या किसी भी संस्था के पास अगर सौ करोड़ रुपये की पूंजी है तो वह आरबीआई में अप्लाई कर सकता है पेमेंट बैंक या फिर स्मॉल फाइनेंस बैंक खोलने के लिए। कितने करोड़ का पूंजी आवश्यक है? सौ करोड़ की पूंजी आवश्यक है। हाल के रेलवे के पैटर्न को देखते हुए मुझे यह एहसास हुआ है कि यहाँ पे कुछ प्रश्न बैंकिंग से पूछे जाते हैं, जैसे चेक से संबंधित प्रश्न, bank rate, repo rate, reverse repo rate, या फिर जो भी नॉर्मल बैंकिंग के प्रश्न होते हैं वह भी यहाँ रेलवे के एग्जाम में पूछे जाते हैं।
चित्तौड़ की रानी पद्मिनी की कहानी निम्नलिखित में से किसने लिखी थी? तो चित्तौड़ की रानी जो पद्मिनी है, इनकी कहानी मलिक मोहम्मद जायसी ने लिखा था। किसने? मलिक मोहम्मद जायसी ने लिखा था। और उस पुस्तक का नाम क्या था? पद्मावत, जिस पर आपने मूवी भी देखा होगा पद्मावत। वह मूवी इसी पुस्तक पद्मावत, रानी पद्मावती के कहानी पर चित्रित पुस्तक पद्मावत से पर ही आधारित है। तो इसकी रचना किन्होंने किया था? मलिक मोहम्मद जायसी ने किया था। सित्तानवासन की गुफाएं किस धर्म से संबंधित है? सित्तानवासन की गुफाएं यह जैन धर्म से संबंधित है। सित्तानवासन की गुफाएं। निम्नलिखित दशकों में से कौन सा मूक फिल्मों के युग के नाम से जाना जाता है? तो 1910 1920 का जो युग था वह मूक फिल्मों के युग के नाम से जाना जाता है।